अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम किताबों के Design Attributes देखने जा रहे हैं। कितने साल के बच्चों के लिए? जो चार से छः साल तक के बच्चे हैं। और हम ये देखेंगे कि आपकी जो किताबें होती हैं बच्चों की, उसके अंदर Visuals तो मौजूद होना बहुत ही ज़रूरी है। सो उन Visuals की क्या कैरेक्टरिस्टिक होनी चाहिए, क्या क्वालिटी होनी चाहिए ताकि वो बच्चों को हेल्प आउट कर सकें कॉग्निटिवली डेवलप होने के लिए और लिंग्विस्टिकली डेवलप होने के लिए। और विजुअल में ऐसी क्या चीज़ होनी चाहिए कि जो चार से छः साल तक के बच्चों को इंटरेस्ट डेवलप करे ताकि वो उस किताब को पढ़ें, उससे अपना रिलेशनशिप बिल्डिंग करें और उसको एंजॉय कर सकें। तो आज हम इसी चीज़ को डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले जो हमें समझना है और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि विजुअल का बेसिक मकसद ये है कि जब बच्चे किताब खोलें और उसको देखें तो उनमें एक्साइटमेंट डेवलप हो और उनमें इंटरेस्ट डेवलप हो और वो देखना चाहें कि आगे होने क्या जा रहा है और कितनी ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग तस्वीर मौजूद हैं। सो, आपको ये समझने की ज़रूरत है कि वो चीज़ें, वो विजुअल एंटिटीज़ जिससे बच्चे ऑलरेडी फेमिलियर हैं, उनको जानते हैं, उन्हें किस तरीके से प्रेजेंट किया जाए कि बच्चे उन्हें देख के एक्साइटेड हो जाए और इंटरेस्टिंग हो जाए। यहाँ पे हमारे पास कुछ वर्ड्स हैं, अनयूजुअल तरीके से, इंतहाई इंटरेस्टिंग तरीके से, या सुपर नेचुरल तरीके से, या एस्टॉनिशिंग तरीके से, या रिडिकुलस तरीके से, जिसे बच्चों को देख के हंसी आए, वो एंजॉय करें और उसके एक्शंस को देखें और उनको मज़ा आए, ताकि वो फिर अपना बॉन्ड, अपना रिलेशनशिप उस विजुअल के साथ क्रिएट कर सकें। या अगर वो Visuals बच्चों ने कभी नहीं देखी एंटिटीज़ और उनकी नॉर्मली ज़िंदगी में वो एंटिटीज़ उन्हें नज़र नहीं आती, तो फिर उन एंटिटीज़ को कैसे रिप्रेजेंट किया जाए? बहुत ही आसान तरीका है जिसे हम कहते हैं मिस्ट्री। मिस्ट्री जब भी हमारे सामने होती है, हमारे अपने अंदर एक्साइटमेंट और इंटरेस्ट पैदा हो जाता है कि ये क्या चीज़ है, इसको एक्सप्लोर करना चाहिए, इसको गौर से देखना चाहिए और बार बार देखना चाहिए कि इस चीज़ के अंदर क्या क्या इंटरेस्टिंग एलिमेंट्स हैं। सो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जब हम बच्चों को Visuals इंट्रोड्यूस करवा रहे होते हैं लिटरेचर बुक्स में। देन हमारे पास और क्या चीज़ें होनी चाहिए? जो कलर बुक है, जो कवर है हमारी लिटरेचर की किताब का, उसके ऊपर जो आप एंटिटीज़ बना रहे हैं, they should be extraordinary और सुपर नेचुरल, ताकि वो इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग दिखें। देन हमारे पास जो किताब है, उस किताब के अंदर जो लाइंस हैं, जो कलर्स हैं, उनमें एक एनर्जी हो, उनके अंदर एक इलेक्ट्रिसिटी हो, उनके अंदर एक एक्साइटमेंट हो और डायनामिज्म मौजूद हो और ब्राइट लाइंस हों, ब्राइट कलर्स हों, जिससे बच्चे अट्रैक्ट हों और उनकी अटेंशन और एक्साइटमेंट बढ़ना शुरू हो जाए।
और क्या चीज़ नहीं होनी चाहिए बिल्कुल Visuals के अंदर जिससे बच्चे खौफजदा हो जाएं या उन्हें फ़िक्र हो जाए आ, और वो डर जाएं कि पता नहीं अब क्या होने वाला है, या वो चीज़ उनको डराए इन सम सेंस। सो ऐसे Visuals, ऐसे कलर्स, ऐसी लाइंस जो एक खौफ को या एक वरीनेस को रिप्रेजेंट कर रही हों, कोशिश करना चाहिए कि चार से छः साल तक के बच्चों की लिटरेचर की किताबों में मौजूद ना हो, और अगर वो मौजूद हैं तो आप उन्हें सेलेक्ट ना करें। सो Visuals के अंदर क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें होनी चाहिए जिससे किताब अप्रोप्रिएट होगी बच्चों के लिए और जिसे बच्चे इंटरेस्ट से पढ़ेंगे। सबसे पहले तो ये चीज़ होनी चाहिए कि किताब में जो Visuals बने हैं वो बच्चों की नेचर के मुताबिक हों, आ, उनमें फ़न हो, उनमें एक्साइटमेंट हो और जो बच्चे आसानी से कॉम्प्रिहेंड कर सकें, आप बच्चे उनसे खेल सकें अपनी इमेजिनेशन में, उनको अपना दोस्त बना सकें। सो, ऐसे कैरेक्टर्स होने चाहिए, इस तरह विजुअल रिप्रेजेंट होनी चाहिए। अब Visuals में एक्शन जब वो कर रहे हो तो सिंसेरिटी का मतलब है कि जैसे बच्चे रिएक्ट करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से वो कैरेक्टर भी रिएक्ट करें, ना कि वो ऐसे रिएक्ट करें जैसे हम बड़े करते हैं जो ऑलरेडी सोशली कंपोस्ट हो चुके हैं, जो बच्चे की नेचर को डिपिक्ट नहीं कर रहे। एक्साइटमेंट और जॉय उसके अंदर नज़र आए जो बच्चों में आहिस्ते आहिस्ते वही एनर्जी कन्वे हो जाएगी। जो भी आप विजुअल रिप्रेजेंट कर रहे हैं आ, उस विजुअल को कोशिश करें कि ओरिजिनल सेटिंग के अंदर रिप्रेजेंट हो, आ, और बच्चे जो हैं बार बार आ, किताब को छूना चाहें, उसके पैटर्न्स ऐसे हों, उस टेक्सचर को फील करना चाहें। अगली चीज़ आ जाती है कि जो Visuals हैं वो बुनियादी तौर पे कॉग्निटिव इंस्ट्रूमेंट हैं बच्चों का, वो Visuals देख के ही सोचना शुरू कर देते हैं। इमेजिनेशन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट फेज़ है और बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है छोटे बच्चों के लिए थिंकिंग प्रोसेस को डेवलप करने का, यानी कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट का। सो, अगर विजुअल अपना मैसेज कन्वे नहीं कर पाते, वो कंफ्यूजिंग होते हैं, ब्लर होते हैं और बच्चे नहीं समझ पाते कि ये Visuals क्या हैं, तो फिर बच्चों का जो कनेक्शन है वो किताब से डेवलप नहीं हो पाता। सो, सबसे पहली प्रायोरिटी ये होनी चाहिए कि जब हम विजुअल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो उसमें लाइंस और कलर्स ऐसे हों कि जिससे बच्चा अपने आप को एसोसिएट कर सके, अपनी ज़िंदगी को एसोसिएट कर सके, अपने कमरे को, अपने पेरेंट्स को, अपने फ्रेंड्स को, ताकि उसके लिए उस किताब से कनेक्शन और विजुअल का कॉम्प्रिहेंशन करना आसान हो जाए। आ, कैसे ये सब चीज़ की जा सकती है, स्पेशली एक फिक्शनल स्टोरी के अंदर अगर जो आर्टिस्ट विजुअल बना रहा है आ, वो डिज़ाइन को, कलर्स को, लाइन को, पैटर्न्स को, स्पेस को, डायमेंशन को अट्रैक्टिव तरीके से पेश करे और जो सीन और प्लॉट चल रहा है Visuals में किताब के हर सफ़े पे उसे एक ड्रामेटिक अंदाज से पेश करे और ये तमाम जो डिज़ाइन के एलिमेंट्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, जो कि कलर है, लाइन है, डायमेंशन है, स्पेस है, पैटर्न है, इन्हें इस तरीके से प्रेजेंट करे कि बच्चा अट्रैक्टिव हो, एक्साइटेड हो और वो बैलेंस तरीके से किताब के अंदर मौजूद हो और बच्चा उस किताब के साथ अपना कनेक्शन जो है बना सके। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। हमें किताबों की सिलेक्शन के टाइम पे विजुअल्स को देखना और विजुअल्स को देखते हुए ये सोचना कि क्या बच्चे इन विजुअल को देख के एक्साइटेड होंगे, क्या उन्हें मज़ा आएगा और वो अपना कनेक्शन बना सकेंगे। नेक्स्ट स्लाइड तक के लिए खुदा हाफिज़ और बेस्ट ऑफ लक।